hello friends, मैं hasina apko apne YouTube चैनल hasinatips पे स्वागत करती हूँ। तो फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हो? हम लोग अच्छे हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं, आज मैं आपको जो pet me dard वगैरह होती है, जो पेट की नस खिंच जाती है, उसको कैसे ठीक करते हैं, तो आज मैं आपको इसी video के माध्यम से मैं आपको बताऊंगी कि dharan और उस नस को कैसे ठीक करते हैं। तो प्लीज़ दोस्तों, आप मेरी video के देख के बताना कि आपको कैसा लगता है, कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको अच्छा लगता है तो कमेंट बॉक्स में लिख के हमें ज़रूर बताना, हम आपके सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। और हमारे चैनल को ज़रूर subscribe करना, लाइक करना। तो फ्रेंड्स, चलिए video स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि पेट की जो नस होती है उसको गांव में बोलते हैं कि हमारी dharan आगे खिसक गई है या pet me dard हो रहा है, तो वो किसके कारण होता है। तो सबसे पहले मैं बात करती हूँ कि अगर हम कोई भारी वजन एकदम से उठा लेते हैं, यानी कि अचानक से हम ढीले हाथों से या एकदम पेट को भी ढीला छोड़ के एकदम कोई वजन वाला काम हम कर लेते हैं, तो उससे पेट की नस होती है वो जो आगे पीछे खिसक जाती है, लेफ्ट में या साइड में ऐसे खिसक जाती है। तो उसको हम लोग बोलते हैं कि हमारे pet me dard हो रहा है और dharan डग गई है, तो उसको कैसे ठीक करते हैं, तो वो भारी वजन के कारण ही होता है सबसे पहले तो। तो हमको ध्यान रखना चाहिए कि वो जो dharan होती है उसको कैसे ठीक करते हैं। और सबसे पहले बात है कि हमें वजन उठाना, उठाना तो चाहिए ही कि कौन उठाता है, हम नहीं उठाएंगे तो कौन उठाएंगे। तो इसके बारे में मैं बता रही हूँ कि उसको अगर वज़न उठाने की ऐसी आ जाए तो उसको उठाए तो धीरे धीरे एकदम पहले हाथों पैरों की और पेट की नसों को एकदम अपने हिसाब से एकदम सही रखना चाहिए, फिर उसको धीरे धीरे खिसकाना चाहिए। उसकी वजह से हाथों पैरों में कहीं भी किस कोई भी नस आगे पीछे नहीं होती है। अगर हम ढीले हाथों से करेंगे तो हमारे हाथों पैरों में और या पेट की नस या कमर की नस, कोई सी भी नस हो हमारे दर्द करने लग जाएगी। तो प्लीज़ दोस्तों, आप ध्यान रखना होगा कि आपको कैसे उसको खिसकाना चाहिए। और अब बात करते हैं कि जो पेट की नस होती है उसको dharan बोलते हैं, उसको कैसे ठीक करते हैं। तो सबसे पहले नुस्खा है कि मैं आपको बताऊंगी कि जो बच्चे गेंद खेलते हैं तो वो गेंद तो आप सभी के पास मिल ही जाती है, जो रबड़ की होती है वो वाली, प्लास्टिक वाली नहीं।
तो वो रबड़ वाली गेंद होती है तो सबसे पहले हम उस गेंद को लेंगे और फिर हम जिसका भी पेट दुख रहा हो वो उल्टी साइड में सोए और उस गेंद को nabhi के, सही nabhi के बीच में उसको रख दे और सिर्फ तीस सेकंड तीस सेकंड के अंदर ही आपका पेट एकदम से सही हो जाएगा। अगर कोई dharan है या और कोई भी नस होगी तो पेट की जो प्रॉब्लम होगी, जो हमारे कोई वजन खिसकाने से या dharan आगे पीछे हो जाती है और किसी किसी की औरतों की तो एकदम ठोकर लगने से ही उसकी पेट की dharan दिख जाती है, तो उससे भी एकदम से ठीक हो जाती है। उस पर गेंद के ऊपर और उल्टा सोना है सिर्फ तीस सेकंड और वो आपके सोते ही कुछ ही सेकंड में आपको पता चलने चल जाएगा कि वो कौन सी नस है जो किधर से आ रही है, कि हमारा शरीर का वजन है जो पूरा एकदम उस गेंद के ऊपर पड़ता है तो सारी नशा वहीं पे आ जाती है dharan पे। जो dharan भी आगे पीछे होगी या घोड़ा बोलते हैं उसको भी आगे पीछे होएगा तो वो भी एकदम से बीच में ठीक से अपनी जगह पे आ जाता है। तो सबसे पहले ये मैं आपको किसी के मसलने वाले के बता नहीं रही हूँ कि आप घर पे ही ऐसा कर सकते हैं, फिर भी अगर नहीं हो किसी के तो दूसरे नंबर में आपको बता रही हूँ कि मसलने से ठीक हो जाता है। तो मेरे पास में कोई बड़ा तो है नहीं, मेरे पास मेरे बेबी है, तो मैं उसको ही आपको ऐसे करके बताऊंगी। बल्कि बच्चों के ऊपर ऐसा नहीं करना चाहिए, बड़ों के ऊपर ही होता है ऐसा, लेकिन मैं बच्चे के तौर से बता रही हूँ तो आप बड़े के हिसाब से कर लेना चाहिए। तो प्लीज़ दोस्तों आप मेरी video को देखिए। तो चलिए friends video start करते हैं। तो friends देखिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, मैं बच्चे के ऊपर बता रही हूँ लेकिन आपको। तो friends चलिए इस video start करते हैं। सबसे पहले ध्यान रखना चाहिए ये nabhi, इसको हम अंगूठे से ऐसे दबाएंगे, इसके नीचे हमको अंगूठे पे ऑटोमेटिक ये हाथ ऐसे ऐसे उचकने लग जाता है। तो आप सोचना कि dharan एकदम सही है, नस एकदम सही है, इसमें पेट में कोई खाने पीने की वजह हुई है। और जिसकी dharan या नस आगे पीछे होती है वो हमको ऐसा पता करना चाहिए कि वो थोड़ा सा साइड में ऐसे खिसक जाता है। जहाँ nabhi होती है उसके एक इंच के आसपास यहाँ से खिसकने लग जाता है, एकदम यहाँ से होता है, बीच में से फुदकता नहीं है, यहाँ बीच में से फुदकता नहीं है और यहाँ साइड इसमें से वो नस फुदकती रहती है, तो उसको बोलते हैं हम dharan हो गई है। तो इसको ध्यान रखना है कि हमको कैसे मालिश करना है इस पर। पहले सबसे पहले nabhi के ऊपर तेल डालना है, फिर उसको ऐसे ऐसे गोल गोल घुमाना है।
इसके ऊपर ऐसे गोल गोल घुमा के और फिर हमें ऐसे ऐसे करना है, ऐसे ऐसे करना है। फिर हमें ध्यान है कि हम ऐसे करके तो फिर हल्के हाथों से, हल्के हल्के हाथों से उसको इस nabhi में ला के छोड़ देंगे। इसे दो चार बार हल्का हल्के हाथों से चारों तरफ करने से एकदम नस वापस एकदम सही आ जाती है। फिर हमें ध्यान रहना चाहिए कि पाँच दस मिनट तक ऐसे प्रक्रिया करनी चाहिए। उसके बाद हम उस इंसान को ऐसे यहाँ से पकड़ के फिर उसको उठा के और उसको ऐसे डबल करके उसका सिर है जो या यहाँ पैरों पे ऐसे लगा देना चाहिए ताकि वो नस है जो एकदम बीच में रहे। और फिर उसी जगह पे उसको खाना खिलाना चाहिए बैठा के, तो उससे एकदम से ठीक हो जाता है। वो नस फिर आगे पीछे नहीं होती है, भरा पेट होता है तो एकदम सही हो जाता है। तो प्लीज़ दोस्तों तो प्लीज़ दोस्तों मैं आज आपको, आप मेरी video को ध्यान से देखना और ध्यान से समझना आपको मेरी video कैसी लगी। तो दोस्तों आज आपको हमारी video कैसी लगी तो प्लीज़ आप किसी को अनुभव हो जो, हाँ तो प्लीज़ दोस्तों आप हमारी video को ज़रूर देखें और किसी अनुभवी इंसान जो रात दिन ऐसे मसलता हो उसी को मसलाए, अनजान व्यक्ति से नहीं मसलाए। और आपको विश्वास हो तो ही ट्राई करके देखिए। हम तो ऐसे ही हमारे गांव में भी ऐसे करते हैं, हम लोग भी ऐसे करते हैं और मेरी सास भी ऐसे करती थी, तो मैं आज आपको ऐसे बता रही हूँ। तो प्लीज़ दोस्तों हमारी video कैसी लगी हो तो प्लीज़ आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताना और चैनल को ज़रूर subscribe करना। धन्यवाद।